Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Daybook क्या है तथा Daybook और उसके अन्य आप्शिन्स कैसे उप्योग करते हैं आपको ध्यान होगा, Manual Accounting में हम सबसे पहले Journal में Transactions रिकॉर्ड करते हैं, उसके बाद क्रमशह लेजर, Trial Balance, Trading and Profit and Loss Account और आखिर में Balance Sheet बनाते हैं जबकि Tele में हमें सिर्फ Legers, Stock Group और Stock items बना कर Vouchers के माध्यम से Transaction रिकॉर्ड करना होते हैं, और बाकी ये सभी काम Tele स्वयम ही हमें करके दे देता है यहां Reports के अंतरगर्थ इन में से आप कुछ को देख सकते हैं इनके साथ ही Tally हमें व्यवसाए या व्यापार्थ को सुचारो रूप से चलाने के लिए अनिकरी Reports भी प्रदान करता है जिने हम Display More Reports की साहता से देख सकते हैं इनी Report में से एक बहुत ही महतुपून Report है Day Book जिसके बारे में आजम बताने जा रहे हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं रिपोर्ट से आशे होता है किसी विवरंड से हमने आपको बताया था कि Manual Accounting में जो Entries Journal में की जाती है Tally ने उसे सरल बनाते हुए Entries करने यानि Transactions Record करने के हमें जर्नल के स्थान पर आठ अलग-अलग Standard Accounting Vouchers दिये हैं हम इन सभी पर काम करना सीख चुके हैं अब हमने इन Vouchers में जो Transactions Record किये हैं यदि हम उन्हें देखना चाहते हैं तो उसके लिए Tally ने हमें Daybook नाम से एक रिपोर्ट option दिया है इसमें हम Day-to-day जो Entries करते हैं उन्हें बहुत ही आसानी से देख सकते हैं यह option हमें तीन जगहों पर मिलता है पहला Transactions Heading के अंतरगत वास्तों में तो यह एक रिपोर्ट है पर Transactions से संबंदित होने से Tally ने इसे Transactions के अंतरगत भी दिया है दूसरा Reports Heading के अंतरगत आने वाले Display More Reports में देखें यहां भी Day-book हैं तीसरा यदे आप Tally में कुछ पी काम कर रहे हैं और उसी के बीच आपको Day-book देखना है तो आप GoTo की सहायता से भी देख सकते हैं देखें यहां भी Day-book दिखाई पढ़ रहा है Day-book के मायतु को हम एक उधारन से समझ सकते हैं माल लेजिए हमारा कोई बड़ा व्यापार है जिसमें बहुत से कर्मचारी काम करते हैं जो दिन भर में Tally में अलग-अलग vouchers में कई transactions record करते हैं अब हम इन सभी transactions के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें एक-एक करके सभी vouchers खोल कर देखना समझना होगा जिसमें कि बहुत समय लग जाएगा इसका सरल तरीका यह है कि हम Day-book के माध्यम से इन्हें देखें हम जिस तारीख या period के transactions देखना चाहते हैं उस तारीख या period की Day-book ओपन कर लें वहां हमें सभी transactions एक साथ मिल जाएंगे और यदि आप उन्हें भी filter करके देखना चाहें तो Day-book में उसके लिए भी अनेक options दिये गए हैं यहां पर हमारी एक बात ध्यान रखें यदि आप सफल businessman या सफल accounting बना चाहते हैं डे-book देखने के लिए हम gateway of tally पर इसकी shortcut key के press कर रहे हैं यह देखे डे-book open हो गई है यहां हम आपको बता दें कि हम आखिरी transaction जिस तारीख में record करते हैं by default उसी तारीख की day-book open होती है सरल चब्दों में यह कहा जा सकता है कि gateway of tally पर current date में जो भी date होगी यहां day-book में उसी तारीख के transactions दिखाई देंगे यदे आप किसे निश्यत तारीख के सभी vouchers देखना चाहते हैं तो f2 key press करें अब तारीख type करें हम यहां पर 31 जुलाई ले रहे हैं यह देखे हमारे द्वारा select की गई तारीख के सभी vouchers दिखाई पढ़ रहे हैं यदे आप किसे निश्यत अवधी के सभी vouchers देखना चाहते हैं तो alter के साथ f2 key press करें अब आप जिस period के vouchers देखना चाहते हैं वो period सिलक करें हम एक मही से एक जुराई का period ले रहे हैं यह देखे हमारे द्वारा select किये गए period के सभी vouchers दिखाई पढ़ रहे हैं यदे आप वर्ष के आरंभ होने यानि एक अप्रेल से जिस आखिरी तारीक तक आपने transactions record किये हैं उस सभी vouchers देखना चाहते हैं तो alter और f2 key को press करें यहां from में space bar press करें और फिर enter press करें यह देखे डेट चली गई है और इसी तरह 2 में इसे भी space bar press करके enter press करें enter press करते ही हमने अपनी company में जितने भी vouchers बनाये हैं वो सभी दिखाई पढ़ रहे हैं आगे बढ़ने से पहले उपर वो तारिक या पीरेट सही हो ऐसा चेक कर लें यहां पर डे बुक में आप जो वाउचस देख रहे हैं उनमें जो भी transactions हुए हैं उनसे प्रभावित होने वाले दोनु लेजर में से एक एक लेजर ही दिखाई पढ़ रहा है यदि आप प्रभावित होने वाले दोनु लेजर दिखना चाहते हैं तो आल्टर और F5 कीज को प्रेस करें यह देखिए दोनु लेजर दिखाई पढ़ रहे हैं अब पुन्ह पहले के स्थिति में आने के लिए आल्टर और F5 कीज को प्रेस करें यदि आप सभी वाउचर की रिपोर्ट को पूरी डिटेल्स के साथ देखना चाहते हैं तो F12 प्रेस करें कॉन्फिगरेशन मेन्यू में अनेक ओप्शन दिखाई पढ़ रहे हैं हम सबसे पहले शो निरेशन को यस करके एंटर प्रेस कर रहे हैं और इसके बाद format of report में detailed को select कर रहे हैं अब सभी options को यस करते हुए आगे बढ़ते हैं जैसे हम display name for layers पर आते हैं इनके सब options दिखाई पढ़ने लगते हैं हम इने ऐसा ही रहने दे रहे हैं और एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ते हैं यहां पर हम आपको एक बात बता दें कि इन सभी options को अच्छे से सीखने और समझने के लिए पहले इने इक बार ध्यान से पढ़ लें और पर इन options में से एक-एक को yes या no करके और जिन options में सब options हैं उन में से भी एक-एक को select करके try करना चाहिए ऐसा करने से आपको यह ग्यात होगा कि कौन से option का report पर क्या प्रभाव पढ़ता है चलिए end प्रेस करके आगे बढ़ते हैं देखिए यहां हमें तारीख के क्रम में narration के साथ सभी vouchers की पूरी details दिखाई पढ़ रही हैं यहां आपको एक बात बता दें आप कहीं भी काम कर रहे हूं और वहां से सबसे आखरी में जाना चाहते हूं तो end की प्रेस करें इसी तरह शुरुवात में आना चाहते हैं तो home की प्रेस करें टैली में हम day book तो देखी रहे हैं इसे के साथ हम आपको manual accounting की journal भी बता रहे हैं इन दोनों को देखकर आप समझ सकते हैं कि manual accounting की journal और टैली में computer accounting की day book दोनों एक ही हैं दोनों में सौधों की तिथिवार यानि day by day और दोहरा लेखा प्रणाली के सिधानतू के अनुसार विवरण के साथ विधिदर debit और credit बक्ष में entry की गई है इस वीडियो में आपने day book का दिन प्रति दिन होने वाला उप्योग सीखा इसके बाद वाली दो वीडियो में हम day book में उप्योग होने वाले और ये options के बारे में बताएंगे